अज जो हमारे किसान मोट्चा के तरफ जो प्रहस वारता की गई है हमारे अध्रक जी के माध्दम से इसमें भाहिंदा पार्टी के कुछ कारक्रम आये हुए है उन कारक्रम में एक विशेश सभ्यान अभी आया है कि जो बारत तारिक से सुभावरम होगा जिसका हमारे यससी द जगतपरशाद नडढ़ा जी उसका सुभारम करेंगे जिसका लाइबन भी होगा वह हमारे हां अतरॉली से उसका सुभारम होगा और उसकी वह गाम गाम ये किसान यत्राइव हमारे जो किशान मोट्चा की तरह से चलेगी इसका वह भी हर गाम पोहुंचेगी और हर गाम पहुंच करके जो किशानों के लिए जो भाइदा पार्टी कर रही है हमारे देश के यह सुस्टी प्रधानमंत्री आदर्णी नहिंद मोदी जी कर रहे हैं उसके बारे में हर्जगा इसके अफ़गत कराये जाएगा और मैं समझता हूँ आज एक बहुत बड़ी औ बुदय को सुस्टी परहिए bोले जा ठैंक 50 और हमारे प्रभास कर रहे हैं और जंता के बीच में रहेगा कर के जो समस्या है उन समस्यां को भी सुन रहे हैं उनका नराड भी करा रहे है कि विनोज सारस्वत मैं जिलाज दक्षिव भाजपा किसान मोर्चा अलीगर से आज यहां जो बिटेंगी है किसमा मुद्ध भारतिय जंता पार्टी सभी बर्गों के लिए अलग-अलग कार करती है उसी को किसानों की जो समस्या रहती है उसे प्रतंदियों तक पहुचाना सरकार तक पहुचाना उनका समाधान करना ये इसका उद्धिस रहता है अभी किसानों ने एक तरफा हो करके पिछले चुराम में सरकार को बोड दिया और भाजपा के नितत में मोधी जी की नितत में एक लेकर के जाने बाला है , इस फर्क्रमा यात्रा का उद्येस यहं है कि हम किसाने बीच के बीच में जा करके & व तक गर किसानों के लिए एक राम बाड योजना है जो किसान जिनके पास चारवी गा जमीन है एक एकर से कम भूमी है उन्हें जब उस एक एकर भूमी वाले किसान की लागत उससे पूरी लग जाती है वो अपनी जो फसल का उत्वादन होता है वो अपना बेश करके उसे अपने में कहीं ग्यास की वेवस्था नहीं खी ऑजला योजना के माज़म से प्रते घर में गयस पहुँचा का। हैं लोग में तो पूल सब्णों को को लिके हम किसानों के बीच में ञाने बाले अभी बजट घोसेत हुआ है, उस बजट में भी जो क्रस्टी के लिए बजट अब तक की जो सरकार है करती थी, वह काफी बढ़ा करके भाजबा सरकार ने किसानों के लिए बजट नरधारत किया है, उस बजट की माद्दम से भी अभी तक हम लोग देखते थे जो किसान था वो चारा करजे में दवा रहता था उससे सहावकारों से ही करजा लेना पड़ता था लेकिन इस सरकार ने किसानों की सुदली आज बैंकों ने किसानों के लिए दरवाजे खोल रखे हैं बहुत सस्ती भी आज पर किसानों को भरपूर रिण मिलता है जिसके कारण से वो अपनी खेती की लागत पूरी कर सकता है अपने बच्चों की पढ़ाही लखाई कर सकता है जो किसान पसुपालन कर रहे हैं वो उस कड़ से पसुपालन करके भी दूद के द्वार अपनी आमदनी बढ़ा सकते हैं इस यात्रा का जो सुभारम होने बाला है यह सुभारम मुझफण नगर से होगा इस सुभारम के अवसर पर हमारे किसानबुर्चा के राष्ट्री अद्यक्ष आधनिय चाहर जी हमारी पार्टी के राष्ट्री अद्यक्ष नढधा जी उस समय उपस्त रहेंगे वह लाइब प्रसारण भी पूरे प्रदेश वर में हम लोग किसानों को दिखाएंगे उसी दर्शी से हमने उद्गाटन का जो कारिकम रखा है वो वारे फरवरी को अतरौली में बारे बज़े कारिकम रखा है उसी समय इसका उद्गाटन हमारे राष्ट्री नित्त दोदार हो उसका लाइब प्रसारण भी हमारे किसान देखेंगे तो वह भी उससे प्रहवित होंगे